राधे राधे आप सभी को। मैं नम्रता आप सभी का स्वागत करती हूँ इस क्लास में। तो UGC NET के सिलेबस में लगे निबंधों को हम देख रहे थे। पिछली क्लास में हमने देखा था भारतवर्षोन्नति कैसे हो सकती है निबंध, और आज हमारी दूसरी क्लास है निबंध पे। तो इसमें हम देखेंगे नाखून क्यों बढ़ते हैं। हजारीप्रसाद द्विवेदी का ये निबंध है और ये कल्पलता निबंध संग्रह में संकलित है। चूँकि ये विचार करने वाला प्रश्न है कि आखिर नाखून क्यों बढ़ते हैं, कैसे बढ़ते हैं, तो इसीलिए ये विचारात्मक निबंध की श्रेणी में आता है। चलिए आगे देखते हैं। अब निबंध को हम शुरू करते हैं। बहुत अच्छा निबंध है, पढ़ के आनंद आएगा। तो चलिए, बच्चे कभी-कभी चक्कर में डाल देने वाले प्रश्न कर बैठते हैं। सही बात है, छोटे बच्चे कुछ भी पूछ देते हैं, आ, उनको क्या पता, आ, कुछ ऐसी चीज़ें पूछेंगे जिनका कोई जवाब ही नहीं होगा या बिना मतलब की होती है, लेकिन उनको समझाना बड़ा कठिन हो जाता है। तो वही कह रहे हैं हजारी प्रसाद जी कि बच्चे कभी-कभी चक्कर में डाल देने वाले प्रश्न कर बैठते हैं। अल्पज्ञ पिता बड़ा दयनीय जीव होता है। मेरी छोटी लड़की ने जब उस दिन पूछ दिया कि आदमी के नाखून क्यों बढ़ते हैं, तो मैं कुछ सोच ही ना सका। हजारी प्रसाद जी की छोटी लड़की ने उनसे प्रश्न किया कि नाखून क्यों बढ़ते हैं, तो वो उस समय कुछ सोच नहीं सके। हर तीसरे दिन नाखून बढ़ जाते हैं। बच्चे कुछ दिन तक अगर उन्हें बढ़ने दे तो माँ-बाप अक्सर उन्हें डांटा करते हैं, पर ये कोई नहीं जानता कि ये बेचारे अभागे नाखून क्यों इस प्रकार बढ़ा करते हैं। काट दीजिए, वे चुपचाप दंड स्वीकार कर लेंगे, पर निर्लज्ज अपराधी की भांति फिर छूटते ही सेंध पर हाजिर। इनको लाज शर्म नहीं आती है। हम हमेशा इनको काटते रहते हैं, ये हर तीसरे दिन बढ़ जाते हैं, थोड़ा भी शर्म इनको आता नहीं है। आखिर ये इतने बेहया क्यों हैं? कोई बार बार काट रहा है, ये बार बार निकल आ रहे हैं।
कुछ लाख ही वर्षों की बात है जब मनुष्य जंगली था, वन मानुष जैसा। उसे नाखून की जरूरत थी। उसकी जीवन रक्षा के लिए नाखून बहुत जरूरी थे। ये कुछ लाख वर्ष पहले की बात बता रहे हैं कि जब मनुष्य जंगली था, वो वन मानुष था, तो उसे नाखून की जरूरत उस समय थी। असल में वही उसके अस्त्र होते थे। दांत भी थे, पर नाखून के बाद ही उनका स्थान था। उन दिनों उसे जूझना पड़ता था और प्रतिद्वंदियों को पछताना पड़ता था। नाखून उसके लिए आवश्यक अंग था। फिर धीरे धीरे वह अपने अंग से बाहर की वस्तुओं का सहारा लेने लगा। पहले नाखून बढ़ाते थे लोग अपनी रक्षा के लिए, नोचने के लिए किसी को या फिर कुछ काटने के लिए नाखून रहता था तो उस लिए बढ़ाते थे। फिर धीरे धीरे अपने अंग से बाहर की वस्तुओं का वो सहारा लेने लगे, जैसे पत्थर के ढेले और पेड़ के डाले काम में लाने लगे। रामचंद्र जी की वानरी सेना के पास ऐसे ही लगा। रामचंद्र जी की वानरी सेना के पास ऐसे ही अस्त्र थे। उसने हड्डियों के भी हथियार बनाए। इन हड्डी के हथियार में सबसे मजबूत और सबसे ऐतिहासिक था देवताओं के राजा का वज्र, जो दधीची मुनि की हड्डियों का बना था। ध्यान देना है, दधीची मुनि की हड्डियों का क्या बना था? देवताओं का वज्र बना था। मनुष्य और आगे बढ़ा, फिर उसने धातु के हथियार बनाए। जिनके पास लोहे के शस्त्र और अस्त्र थे वे विजयी हुए। देवताओं के राजा तक को मनुष्यों के राजा से इसलिए सहायता लेनी पड़ती थी कि मनुष्यों के राजा के पास लोहे के अस्त्र थे। जो देवताओं के राजा हैं उनको भी आदमियों के राजा से सहायता लेनी पड़ती थी, क्योंकि देवताओं के राजा के पास लोहे के अस्त्र नहीं थे और धरती पे मनुष्यों के पास लोहे के अस्त्र मौजूद थे। असुरों के पास अनेक विद्याएं थी, पर लोहे के अस्त्र नहीं थे, शायद घोड़े भी नहीं थे। और आर्यों के पास तो ये दोनों चीजें थी। आर्य विजयी हुए। फिर इतिहास अपनी गति से बढ़ता गया। नागहारे सुपर्ण हारे वाली बंदूकों ने नहीं, नागहारे सुपर्ण हारे यक्ष हारे, गंधर्व हारे, असुर हारे, राक्षस हारे, ये सब हार गए आर्यों से, इंसानों से। नाग, सुपर्ण, यक्ष, गंधर्व, असुर, राक्षस सब हारे और लोहे के अस्त्रों ने बाजी मार ली। इतिहास आगे बढ़ा। फिर पलीते वाली बंदूकों ने, कारतूसों ने, तोपों ने, बमों ने, बम वर्षक वायुयानों ने इतिहास को किस कीचड़ भरे घाट तक घसीटा है, ये सबको मालूम है। जो नखधर मनुष्य था, नाखूनों के भरोसे था, वह अब एटम बम का भरोसा करके आगे की ओर चल पड़ा है। फिर भी उसके नाखून अब भी बढ़ रहे हैं। सोचने वाली बात है ये। अब भी प्रकृति मनुष्य को उसके भीतर वाले अस्त्र से वंचित नहीं कर रही है। अब भी वह याद दिला देती है कि तुम्हारे नाखून को भुलाया नहीं जा सकता। तुम वही लाख वर्ष पहले के नखदंतावलंबी जीव हो, पशु के साथ एक ही सतह पे विचरने और चरने वाले। ततः किम, मैं हैरान होकर सोचता हूँ कि मनुष्य आज अपने बच्चों को नाखून न काटने के लिए डांटता है। किसी दिन कुछ थोड़े लाख वर्ष पूर्व वह अपने बच्चों को नाखून नष्ट करने पर डांटता था, लेकिन प्रकृति है कि वह अब भी नाखूनों को जिलाए जा रही है और मनुष्य है कि वह अब भी उसे काटे जा रहा है। वे कमबख्त रोज बढ़ते हैं क्योंकि वे अंधे हैं, नहीं जानते कि मनुष्य को इससे कोटि कोटि गुना शक्तिशाली अस्त्र मिल चुका है। नाखूनों को ये नहीं पता, अंधे हैं, उनको दिखाई नहीं देता है कि हमारे पास अब इतने अस्त्र आ गए हैं, हमें इनकी क्या ज़रूरत है। फिर भी ये निकले जाते हैं, निकले जाते हैं। मुझे ऐसा लगता है कि मनुष्य अब नाखून को नहीं चाहता, उसके भीतर बर्बर युग का कोई अवशेष रह जाए यह उसे असहाय है। लेकिन यह कैसे कहूँ कि नाखून काटने से क्या होता है। नाखून काटने पर भी तो मनुष्य की बर्बरता कहाँ घट रही है, वह तो दिन पे दिन बढ़ती जा रही है। मनुष्य के ही इतिहास में हिरोशिमा का हत्याकांड बार बार थोड़े ही हुआ है। हिरोशिमा में परमाणु बम गिराया गया था, कितने लोगों का जीवन नष्ट हो गया, ये तो मनुष्यों ने ही किया, तो कहाँ उनकी बर्बरता घटी? यह तो उसका नवीनतम रूप है।
मैं मनुष्य के नाखून की ओर देखता हूँ तो कभी-कभी निराश हो जाता हूँ। ये उसकी भयंकर पाशवी वृत्ति के जीवन का प्रतीक है। देख लीजिए, बताए हैं हजारी प्रसाद जी कि नाखून किसके प्रतीक है? पाशवी वृत्ति के। जो पशुओं की वृत्ति का पहले मानुष होता था उसी का ये प्रतीक है। और मनुष्य की पशुता को जितनी बार भी काट दो वह मरना नहीं जानती। कुछ हजार साल पहले मनुष्य ने नाखून को सुकुमार विनोदों के लिए उपयोग में लाना शुरू किया था। वात्स्यायन के कामसूत्र से पता चलता है कि आज से 2000 वर्ष पहले का भारतवासी नाखूनों को जम के संवारता था। उनके काटने की कला काफी मनोरंजक बताई गई है। त्रिकोण त्रिभुज के आकार में नाखूनों को काट लेते थे, जो आजकल फैशन है, हीरोइन लोग वैसे कटवाती हैं। वर्तुलाकार, चंद्राकार, दंतुल आदि विविध आकृतियों के नाखून उन दिनों विलासी नागरिकों के न जाने किस काम आया करते थे। जो पहले जमाने में सब चीज़ें होती थी, पशुता का प्रतीक था, आज वही फैशन बन गया है। नाखून लोग बढ़ाते हैं, देखती हैं आप, चंद्राकार का नाखून कटवाएंगी, वृत्ताकार होगा, त्रिभुजाकार होगा, ये फैशन बन गया है। तो देखिए आगे, उनको सिकथक, मोम और अलकतक आलता से यत्नपूर्वक रगड़कर लाल और चिकना बनाया जाता था। वो तो आलता आज भी लोग लगाते हैं, कहाँ हमारा विकास हुआ है, आज भी हम नाखून रंगते हैं। गौड़ देश के लोग उन दिनों बड़े बड़े नखों को पसंद करते थे और दाक्षिणात्य लोग छोटे नखों को। अपनी अपनी रुचि है, देश की भी और काल की भी। लेकिन समस्त अधोगामिनी वृत्तियों की ओर नीचे खींचने वाली वस्तुओं को भारतवर्ष ने मनुष्योचित बनाया है। यह बात चाहूं भी तो भूल नहीं सकता। मानव शरीर का अध्ययन करने वाले प्राणी विज्ञानियों का निश्चित मत है कि मानव चित्त की भांति मानव शरीर में भी बहुत से अभ्यासजन्य सहज वृत्तियां रह गई हैं। दीर्घकाल तक उनकी आवश्यकता रही। अतएव शरीर ने अपने भीतर एक ऐसा गुण पैदा कर लिया है कि वे वृत्तियां अनायास ही और शरीर के अनजान में भी अपने आप काम करती हैं।
नाखून का बढ़ना उसमें से एक है, केस का बढ़ना दूसरा, दांत का दोबारा उठना तीसरा है, पलकों का गिरना चौथा है। और असल में सहजात वृत्तियाँ अनजान की स्मृतियों को ही कहते हैं। हमारी भाषा में भी इसके उदाहरण मिलते हैं। अगर आदमी अपने शरीर की, मन की और वाणी की अनायास घटने वाली वृत्तियों के विषय के बारे में विचार करे तो उसे अपनी वास्तविक प्रवृत्ति पहचानने में बहुत सहायता मिले। पर कौन सोचता है? सोचना तो क्या, उसे इतना भी पता नहीं चलता कि उसके भीतर नख बढ़ा लेने की जो सहजात वृत्ति है वह उसके पशुत्व का प्रमाण है, और उन्हें काटने की जो प्रवृत्ति है वो मनुष्यता की निशानी है। लोग नाखून बढ़ा के अपने आप को मॉडल समझते हैं, शिक्षित समझते हैं, लेकिन नहीं, जो नाखूनों को काटे, छोटा रखे, उसका विकास हम मानेंगे ना कि उसके अंदर मनुष्यता का विकास हुआ है, वो अपनी पांचवीं वृत्ति को छोड़ के आगे बढ़ा है। आप नाखून को बढ़ा के कहाँ आगे बढ़े हैं भाई? आप तो अभी भी वो पुराने सौ साल वर्ष पहले वाले इंसान हैं, नाखूनों को बढ़ा के फैशन दिखा रहे हैं। जो नाखूनों को छोटा किया है उसने मनुष्यता का विकास किया है, उसके अंदर मनुष्यता है, उसको शिक्षित माना जाएगा। हाँ, उसने अपनी पशुता को पीछे छोड़ा है। तो यही बताना चाह रहे हैं ये। आगे, यद्यपि पशुत्व के चिन्ह उसके भीतर रह गए, पर वह पशुत्व को छोड़ चुका है। हमने पशुत्व तो छोड़ दिया है, लेकिन उसकी निशानियां आज भी हम पाले हुए हैं, नाखून बढ़ा के रखेंगे। पशु बनकर वह आगे नहीं बढ़ सकता, उसे कोई और रास्ता खोजना चाहिए। अस्त्र बढ़ाने की प्रवृत्ति मनुष्यता की विरोधिनी है। यह आपका अस्त्र है नाखून, और अस्त्र बढ़ाने की जो प्रवृत्ति है वो मनुष्यता की विरोधी है, आप उसे नहीं बढ़ा सकते हैं। अब कहते हैं हजारी जी, मेरा मन पूछता है किस ओर मनुष्य किस ओर बढ़ रहा है, पशुता की ओर या मनुष्यता की ओर, अस्त्र बढ़ाने की ओर या अस्त्र काटने की ओर।
मेरी निर्बोध बालिका ने मानो मनुष्य जाति से ही प्रश्न किया है, जानते हो नाखून क्यों बढ़ते हैं? यह हमारी पशुता के अवशेष हैं। मैं भी पूछता हूँ, जानते हो ये अस्त्र शस्त्र क्यों बढ़ रहे हैं? ये भी हमारी पशुता की निशानी है। भारतीय भाषाओं में प्रायः ही अंग्रेजी के इंडिपेंडेंस शब्द का समानार्थक शब्द नहीं व्यवहृत हो पाता, पर 15 अगस्त को जब अंग्रेजी भाषा के पत्र इंडिपेंडेंस की घोषणा कर रहे थे तो देसी भाषा के पत्र स्वाधीनता दिवस की चर्चा कर रहे थे। इंडिपेंडेंस का अर्थ है अनधीनता या किसी की अधीनता का अभाव, पर स्वाधीनता शब्द का अर्थ है अपने ही अधीन रहना। अंग्रेजों में कहना हो, सॉरी, अंग्रेजी में कहना हो तो सेल्फ डिफेंडेंस कह सकते हैं। मैं कभी-कभी सोचता हूँ कि इतने दिनों तक अंग्रेजी की अनुवर्तिता करने के बाद भी भारतवर्ष इंडिपेंडेंस को अनधीनता क्यों नहीं कह सका। उसने अपनी आज़ादी के जितने भी नामकरण किए, स्वतंत्रता, स्वराज्य, स्वाधीनता, उन सब में स्व का बंधन अवश्य रखा। यह क्या संयोग की बात है या हमारी समूची परंपरा ही अनजान में हमारी भाषा के द्वारा प्रकट होती रही है। मुझे प्राणी विज्ञानी की बात फिर याद आती है। सहजात वृत्ति अनजानी स्मृतियों का ही नाम है। स्वराज होने के बाद स्वभावतः ही हमारे नेता और विचारशील नागरिक सोचने लगे हैं कि इस देश को सच्चे अर्थ में सुखी कैसे बनाया जाए। हमारे देश के लोग पहली बार यह सब सोचने लगे हों। ऐसी बात नहीं है, हमारा इतिहास बहुत पुराना है। हमारे शास्त्रों ने इस समस्या को नाना भावों और नाना पहलुओं से विचारा गया है। हम कोई नौसिखिए नहीं हैं जो रातों रात अनजान जंगल में पहुंचा के अरक्षित छोड़ दिए गए हों। हमारी परंपरा तो महिमामयी, उत्तराधिकारी विपुल और संस्कार उज्जवल है।
हमारे अनजान में भी ये बातें हमें एक खास दिशा में सोचने की प्रेरणा देती हैं। यह जरूर है कि परिस्थितियां बदल गई हैं, उपकरण नए हो गए हैं और उलझनों की मात्रा भी बहुत बढ़ गई है, पर मूल समस्याएं बहुत अधिक नहीं बदली हैं। भारतीय चित्त जो आज भी अनधीनता के रूप में न सोचकर स्वाधीनता के रूप में सोचता है, वह हमारे दीर्घकालीन संस्कारों का फल है। वह स्व के बंधन को आसानी से नहीं छोड़ सकता। अपने आप पर अपने आप के द्वारा लगाया हुआ बंधन हमारी संस्कृति की बड़ी भारी विशेषता है। मैं तो ऐसा नहीं मानता कि जो कुछ हमारा पुराना है, जो कुछ हमारा विशेष है, उससे हम चिपटे ही रहें। पुराने का मोह सब समय वांछनीय ही नहीं होता। मरे बच्चे को गोद में दबाए रहने वाली बंदरिया मनुष्य का आदर्श नहीं बन सकती। परंतु मैं ऐसा भी नहीं सोच सकता कि हम नई अनुसंधित्सा के नशे में चूर होकर अपना सर्वस्व खो दें। कालिदास ने कहा था कि सब पुराने अच्छे नहीं होते और सब नए खराब नहीं होते। ये भी बात ध्यान देने योग्य है, बहुत ज़रूरी बात है। पूछ सकता है ये कथन किस निबंध से है? कालिदास ने कहा था कि सब पुराने अच्छे नहीं होते और सब नए खराब नहीं होते। हाँ, कुछ लोग जैसे पुरानी कुछ परंपराएं हैं, आ, कुछ रूढ़ियाँ हैं जिनको आज तक लोग मानते हैं, नहीं हमारी परंपरा है, हमारा धर्म की परंपरा है, हमारी जाति की परंपरा है, परिवार की परंपरा है, तो ज़रूरी नहीं कि वो जो परंपरा है वो सही ही हो, वो ख़राब भी हो सकती है। समय के साथ उनको बदला जा सकता है। ये नहीं कि हमारी ये रूढ़ी है कि मेरे घर में छः बजे पूजा हो जाना चाहिए तो हो जाना चाहिए, नहीं, समय के साथ चीज़ें बदलती रहनी चाहिए। ज़रूरी नहीं कि वो चीज़ें सही हो वर्तमान में भी, हर चीज़ें बदलती रहती हैं। आज गाँव में, शहरों में, हर परिवारों में देखने को मिलता है कुछ ना कुछ नियम होते हैं। हमारे परिवार की ये परंपरा है, जो परंपरा आपके हित में नहीं है, जिससे आपका लाभ नहीं है, जिससे आपका कुछ नुकसान हो रहा है, उसको हम छोड़ सकते हैं या बदल सकते हैं या फिर कुछ नया उसी में ऐड कर सकते हैं। तो यही कालिदास कहे हैं कि हर पुरानी चीज़, हर पुरानी परंपरा अच्छी नहीं होती और हर नई चीज़ खराब भी नहीं होती। कहते हैं कि ये नई चीज़ है, नई पीढ़ी की है तो ख़राब होगी, ऐसा नहीं है।
आगे है, भले लोग दोनों की जांच कर लेते हैं। देखिए यही बात आगे ये भी कहे हैं कि जो अच्छे लोग होते हैं वो दोनों की जांच कर लेते हैं और जो हितकर होता है उसे ग्रहण करते हैं। पुरानी परंपरा अगर हमारे हित में है हम उसे ग्रहण करेंगे। जैसे विधवा विवाह था, पुरानी परंपरा थी, तो अगर हम वैसा सोचते नहीं हमारी परंपरा है हम उसे नष्ट नहीं होने देंगे, तो हम वही पिछड़े रह जाते। पर हमने बदलाव किया समय के साथ, आ, बदला, सब चीज़ें बदली। पहले कम उम्र में बच्चों की शादियाँ हो जाती थी, आ, नियम था कि मेरे घर में अठारह साल से अधिक की लड़की कुंवारी नहीं रहेगी। फिर चीज़ें बदली। तो वही बता रहे हैं कि जो समझदार लोग होते हैं वो दोनों की जांच कर लेते हैं और अच्छी चीज़ों को केवल ग्रहण करते हैं। पर जो मूर्ख लोग होते हैं दूसरों के इशारे पे भटकते रहते हैं। किसी ने कह दिया कि ये परंपरा नहीं टूटनी चाहिए, अब उनकी जान चली जाए वो नहीं तोड़ने देंगे। तो यही है। आगे है, सो हमें परीक्षा करके हिकर बात हितकर बात सोच लेनी होगी, और अगर हमारे पूर्व संचित भंडार में वह हितकर वस्तु निकल गए तो इससे बढ़ के और क्या हो सकता है। जातियां इस देश में अनेक आई हैं, लड़ती झगड़ती भी रही हैं, फिर प्रेम पूर्वक बस भी गई हैं। सभ्यता की नाना सीढ़ियों पर खड़ी और नाना मुख करके चलने वाली इन जातियों के लिए एक सामान्य धर्म खोज निकालना कोई सहज बात नहीं थी। भारतवर्ष के ऋषियों ने अनेक प्रकार से इस समस्या को सुलझाने की कोशिश की थी, पर एक बात उन्होंने लक्ष्य की थी कि समस्त वर्णों और समस्त जातियों का एक सामान्य आदर्श भी है, वह है अपने ही बंधनों से अपने को बांधना। मनुष्य पशु से किस बात में भिन्न है? आहार, निद्रा आदि पशु सुलभ स्वभाव उसके ठीक वैसे ही हैं जैसे अन्य प्राणियों के, लेकिन वह फिर भी पशु से भिन्न है। उसमें संयम है, दूसरे के सुख दुख के प्रति संवेदना है, श्रद्धा है, तप है, त्याग है। यह मनुष्य के स्वयं के उद्भावित बंधन है। इसीलिए मनुष्य झगड़े टंटे को अपना आदर्श नहीं मानता।
गुस्से में आके चढ़ दौड़ने वाली अविवेकी को बुरा समझता है और वचन, मन और शरीर से किए गए असत्याचरण को गलत आचरण मानता है। यह किसी भी जाति या वर्ण या समुदाय का धर्म नहीं है, यह मनुष्य मात्र का धर्म है। महाभारत में इसीलिए निर्वैर भाव, सत्य और अक्रोध को सब वर्णों का सामान्य धर्म कहा गया है। एतद्धि त्रितयं श्रेष्ठं सर्वभूतेषु भारत, निर्वैरता महाराज सत्यम क्रोध एव च। अन्यत्र इसमें दानशीलता को भी गिनाया गया है। गौतम ने ठीक ही कहा था कि मनुष्य की मनुष्यता यही है कि वह सबके दुख सुख को सहानुभूति के साथ देखता है। यह आत्मनिर्मित बंधन ही मनुष्य को मनुष्य बनाता है। अहिंसा, सत्य और अक्रोध मूलक धर्म का मूल उत्स यही है। मुझे आश्चर्य होता है कि अनजान में भी हमारी भाषा में यह भाव कैसे रह गया है। लेकिन मुझे नाखून के बढ़ने पे आश्चर्य हुआ था। अज्ञान सर्वत्र आदमी को पछाड़ता है और आदमी है कि सदा उससे लोहा लेने को कमर कसे है। मनुष्य को सुख कैसे मिलेगा? बड़े बड़े नेता कहते हैं वस्तुओं की कमी है, और मशीन बैठाओ, और उत्पादन बढ़ाओ, और धन की वृद्धि करो, और बा, और बाह्य उपकरणों की ताकत बढ़ाओ। पर एक बूढ़ा कहता था, करो, लोक के लिए कष्ट सहो, आराम की बात मत सोचो, प्रेम की बात सोचो, आत्मतोषण की बात सोचो, काम करने की बात सोचो। उसने कहा कि प्रेम ही बड़ी चीज है, क्योंकि वह हमारे भीतर है। उच्च श्रृंखलता पशु की प्रवृत्ति है। स्व का बंधन मनुष्य का स्वभाव है। बूढ़े की बात अच्छी लगी या नहीं पता नहीं, उसे गोली मार दी गई। आदमी के नाखून बढ़ने की प्रवृत्ति ही हावी हुई। मैं हैरान होकर सोचता हूँ कि बूढ़े ने कितनी गहराई में बैठ के मनुष्य की वास्तविक चरितार्थता का पता लगाया था।
ऐसा कोई दिन आ सकता है जबकि मनुष्य के नाखूनों को बढ़ना बंद हो जाएगा। कह रहे हैं कि ऐसा भी कोई दिन आ सकता है क्या जब मनुष्य के नाखूनों का बढ़ना ही बंद हो जाए। पर प्राणी शास्त्रियों का ऐसा अनुमान है कि मनुष्य का अनावश्यक अंग उसी प्रकार झड़ जाएगा जिस प्रकार उसकी पूंछ झड़ गई। उस दिन मनुष्य की पशुता भी लुप्त हो जाएगी। कह रहे हैं कि जो प्राण शास्त्री है वो कहते हैं जैसे जो चीज़ प्रयोग में नहीं आती है वो नष्ट हो जाती है। जैसे आदमी की पहले पूंछें होती थी, तो जैसे जैसे आदमी बढ़ा वो पूंछों का यूज नहीं करता था, उसका प्रयोग ही कुछ नहीं था, तो वह अपने आप समाप्त हो जाता है, विलुप्त हो जाता है। ठीक, जैसे तो यही बता रहे हैं, जैसे नाखून है तो नाखून को आदमी प्रयोग में ही नहीं लाएगा, वो समझेगा कि ये पशुता की प्रवृत्ति का प्रतीक है, बार बार काटेगा, बढ़ाएगा, बढ़ेगा फिर भी काटेगा, नहीं बढ़ा रखेगा, आ, समझेगा इसका कोई प्रयोग नहीं है, तो वो अपने आप एक दिन समाप्त हो जाएगा, ये नाखून रहेगा ही नहीं, बढ़ेगा ही नहीं ये, ठीक, या झड़ जाएगा या फिर ये बढ़ेगा ही नहीं, उतने पे रुका रहेगा छोटा छोटा बिल्कुल। तो उस दिन पशुता भी आदमी के अंदर से समाप्त हो जाएगी। पर जब तक ये नाखून रहेगा पशुता की प्रवृत्ति दर्शाता रहेगा कि तुम वहीं से उठ के आए हो, भले ही तुम चांद पे पहुंच जाओ लेकिन पहले तुम एक पशु ही थे, तो ये बार बार उसकी याद दिलाता रहेगा। कह रहे हैं कि जब मनुष्य की पशुता लुप्त हो जाएगी, शायद उस दिन मारणास्त्रों का प्रयोग भी बंद कर देगा। तब तक इस बात से छोटे बच्चे को परिचित करा देना वांछनीय जान पड़ता है कि नाखून के बढ़ने का मनुष्य, नाखून का बढ़ना मनुष्य के भीतर की पशुता की निशानी है और उसे नहीं बढ़ने देना मनुष्य की अपनी इच्छा है, अपना आदर्श है। बृहत्तर जीवन में रोकना मनुष्यत्व का तकाजा है। मनुष्य में जो घृणा है, जो अनायास बिना सिखाए आ जाती है, वह पशुत्व का ही तो द्योतक है। अब किसी से कोई ये थोड़ा सिखाता है बालक तुम मुझसे घृणा करो, बालक तुम मुझसे ईर्ष्या करो, ये अपने आप पैदा होते हैं। तो ये ईर्ष्या घृणा ये क्या है? ये पशुता की तो निशानी है। तो यही बता रहे हैं आगे, दूसरों के मनोभाव का आदर करना मनुष्य का स्वधर्म है। अगर बच्चे यह जाने तो अच्छा हो कि अभ्यास और तप से प्राप्त वस्तुएं मनुष्य की महिमा को सूचित करती हैं। जो चीज़ आप अपने मेहनत से, अभ्यास से, अपने तप से प्राप्त करते हैं, वही आपकी महिमा की सूची करती है।
आगे है कि सफलता और चरितार्थता में अंतर है। मनुष्य मारणास्त्रों के संचयन से, बाह्य उपकरणों के बाहुल्य से उस वस्तु को भी पा सकता है जिसे उसने बड़े आडंबर के साथ सफलता का नाम दे रखा है। परंतु मनुष्य की चरितार्थता प्रेम में है, मैत्री में है, त्याग में है। अपने को सबके मंगल के लिए निःशेष भाव से दे देने में है। पढ़ के कुछ सीखना भी है, ये नहीं कि केवल पढ़ रहे हैं बस, नहीं, सीखिए। बहुत अच्छी अच्छी बातें बताई गई हैं कि जो मनुष्य की चरितार्थता है वो प्रेम में है, एक दूसरे से मैत्री में है, एक दूसरे के लिए त्याग में है और सबके लिए मंगल करने में है, ना कि किसी से ईर्ष्या, नफरत, द्वेष करने में, इसमें नहीं है। नाखूनों का बढ़ना मनुष्य की उस अंध सहजात वृत्ति का परिणाम है जो उसके जीवन में सफलता ले आना चाहती है, और उसको काट देना उस स्वनिर्धारित आत्मबंधन का फल है जो उसे चरितार्थता की ओर ले जाती है। नाखून बढ़ते हैं तो बढ़े, पर मनुष्य कम थोड़े ना जिद्दी है, मनुष्य भी उसे बढ़ने नहीं देगा। जितनी बार बढ़ोगे हम उतनी बार काटेंगे, बढ़ने नहीं देना है इसको। ठीक, अगर अपने अंदर मनुष्यता रखनी है तो इसे बढ़ने नहीं देना है। बहुत अच्छी बात कहे हैं कि नाखून बढ़ते हैं तो बढ़े, पर मनुष्य उन्हें बढ़ने देगा ही नहीं। और यहीं पे हमारा ये निबंध समाप्त होता है। बहुत अच्छा निबंध रहा, काफ़ी कुछ सीखने को मिला कि जिस नाखून बढ़ाने को लोग फैशन समझते हैं, वो नाखून बढ़ाना कितना नीच काम है। अगर किसी को समझा दिया जाए तो आदमी शर्मा जाएगा, अरे मैंने तो नाखून बढ़ाया है। तो पढ़ के सीखना है, चीज़ें लिखी गई हैं हमें सीखने के लिए, जानने के लिए। तो उम्मीद करते हैं कि यहाँ से प्रश्न भी बनेगा तो गलत नहीं होगा और ये निबंध आप लोगों को अच्छे से समझ में आया होगा। आपने क्या सीखा, कैसा लगा, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और स्पीड तो मैंने नहीं पढ़ा, धीरे ही रखा, फिर भी अगर तेज़ हो गया हो तो कोई बात नहीं, आगे से धीरे पढ़ने का प्रयास करेंगे। आप सभी को क्लास देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। फिर मिलते हैं अगली क्लास में अगले निबंध के साथ।